मार्केट में बहुत ज़्यादा भूचाल है, मार्केट यहाँ से बहुत ज़्यादा गिर गई है। MUTUAL FUND, मेरे MUTUAL FUND पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। मेरे एसआईपी का जो रिजल्ट है, जो रिटर्न है, वो बहुत नेगेटिव है। देखिए, ये बहुत कुछ सुनने को मिल रहा है, मेरे कमेंट बॉक्स में ऐसे ऐसे क्वेरी बहुत आ रहे हैं। देखो, मार्केट को ना एक छोटा सा न्यूज़ चाहिए ऊपर जाने के लिए और नीचे आने के लिए, तो ये न्यूज़ आपको हमेशा मिलेगा। 2008 में एक न्यूज़ मिला और मार्केट में बहुत ज़्यादा गिरावट हो गया, फिर उसके बाद मार्केट रिकवर हुई। ऐसे ही छोटे बड़े न्यूज़ मार्केट को आपको देखोगे तो ऊपर नीचे करते रहेंगे, लेकिन अगर आप लंबे समय के लिए इन्वेस्टर हो, आप एक स्ट्रैटेजी बना के चल रहे हो, तो आपको मार्केट का इफेक्ट कुछ भी नहीं कर पाएगा। आप जिस भी स्टॉक्स का या जिस भी MUTUAL FUND में आप इन्वेस्ट किए होगे, अगर उस MUTUAL FUND का बेस और स्टॉक्स का जो, अ, बेस बहुत स्ट्रांग होगा तो आपको रिटर्न दे के ही जाएगा। लेकिन आप ये सोचोगे एक महीने में पैसे कमा के और मार्केट से निकल जाऊं, एक महीने में MUTUAL FUND में पैसे लगाऊं और निकल जाऊं, तो ये पॉसिबल नहीं है। कोरोना वायरस ने जो पूरे वर्ल्ड में अटैक किया है उसका इफेक्ट तो आपको दिखेगा ही। चाइना में 50% का स्लो डाउन है, 50% जो बिजनेस जनरेट करने वाली जितनी कंपनियां थी वो शट डाउन हो गई हैं। बहुत ऐसी कंपनी थी जिनका बिजनेस चाइना के जो इकोनॉमी को बहुत स्ट्रांग बना रहा था, लेकिन आज के टाइम में चाइना का इकोनॉमी जो जीडीपी है वो काफ़ी स्लो डाउन है। क्या सिर्फ चाइना ही इससे इफेक्टेड है? नहीं, बहुत ऐसे कंट्री हैं जो इस कोरोना वायरस के चलते इफेक्टेड है। स्टॉक्स मार्केट की बात करें, वर्ल्ड में जितने भी स्टॉक्स मार्केट हैं उसमें काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनियां, अगर मैं बात करूं तो नाइकी और एप्पल जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियां जो टेक्निकल, जो कहें तो IT department या IT sector में बहुत बड़ी कंपनी है, और इन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया कि चाइना में कोरोना वायरस के चलते उनके बिजनेस में काफ़ी नुकसान हुआ है। देखो, आज के टाइम में आपको संभल के चलना पड़ेगा। ये छोटे बड़े आपको प्रॉब्लम्स आएंगे। देखो, सुख और दुख तो हमेशा होता है, लेकिन सही टाइम पे और दुख में अपने आप को सर्वाइव करके अगर चले गए ना, तो सुख में आपको और ज़्यादा खुशी होगी। मार्केट में उतार चढ़ाव होता रहेगा। मैं आज बात करूंगा एक ऐसे स्ट्रैटेजी के बारे में जो वाकई में अगर आप इस स्ट्रैटेजी को यूज करोगे तो रिटर्न होगा ही होगा, और ऐसे सिचुएशन में जब नीचे जाएगी मार्केट तो आपको नेगेटिव परफॉर्मेंस काफ़ी कम देखने को मिलेगा। दोस्तों, this is Madan Mohan Tiwari and you are watching our channel financial pandit. तो अगर आप stock market में इन्वेस्ट कर रहे हो, डायरेक्टली स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, तो सबसे पहले ऐसे स्टॉक्स का सिलेक्शन करें जो आपको तुरंत ना गिरे। कहने का मतलब आप जानते हो लार्ज कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स होते हैं, मिड कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स होते हैं और स्मॉल कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स होते हैं। आपको ऐसे स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है जो मार्केट में अगर ब्रेक डाउन हो तो ज़्यादा ना गिरे। जैसा कि आप जानते हैं जो स्मॉल कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स हैं वो मार्केट में अगर थोड़ा सा 200 पॉइंट का गिरावट होगा तो वैसे स्टॉक्स में आपको ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा, और जहां आपको 2 रुपये का प्रॉफिट होना चाहिए वहां पे आपको 10 रुपये का नुकसान होगा वहीं पे। तो इस समय लार्ज कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स पे फोकस करना है, ब्लू चिप वाले स्टॉक्स पे फोकस करना है, क्योंकि वो आपको एक रिटर्न अच्छा दे जाएंगे। कहने का मतलब अगर आपको मार्केट डाउन जाएगा तो उसमें गिरावट कम देखने को मिलेगा। तो आपको सबसे पहले वैसे स्टॉक्स का सिलेक्शन करना है जो ब्लू चिप स्टॉक्स। उसके बाद आप अगर ब्लू चिप और लार्ज कैपिटलाइजेशन वाले स्टॉक्स को सिलेक्शन कर लिए हो तो उसके बाद आप उनका एक पोर्टफोलियो बनाएं, पाँच से छः कंपनी, पाँच से छः स्टॉक्स का एक पोर्टफोलियो बनाएं और उसके बाद धीरे धीरे आप सिस्टमेटिक वे में इन्वेस्ट करें। आप हर महीने कुछ पैसा डालें। अगर आप लमसम करना चाहते हैं, मार्केट में गिरावट देखा जाए दो से तीन सौ पॉइंट, तो कुछ ना कुछ पैसा अपने स्टॉक्स में जो चार पाँच स्टॉक्स आपने सेलेक्ट किए हैं उसमें डालते जाएं। देखो, मैं आप अगर इंट्राडे करते हो मैं आपको एडवाइस नहीं करूंगा यहाँ से आप कोई ट्रेडिंग करो डे बाय डे। मैं आपको एडवाइस करूंगा लंबे समय के लिए आप इन्वेस्ट करो, क्योंकि इंट्राडे में थोड़ा सा मार्केट का मूवमेंट आप अभी देख नहीं पाओगे और समझ नहीं पाओगे, क्योंकि मंडे को हो सके तो मार्केट में कुछ उछाल आए, लेकिन मैं आपको ये भी बताता हूँ कि जितना ज़्यादा ऊपर जाएगा उतना तेज़ी से नीचे भी मार्केट गिरेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा अपने आप को धैर्य रखना है कभी। और, और कई लोगों को दिमाग में ये हो रहा है कि यार अब क्या करूं, मार्केट में गिर गया, मेरे MUTUAL FUND में इतना गिरावट है, क्या यहाँ से मैं अपने एसआईपी को ब्रेक डाउन करूं, अपना जो सिस्टमेटिक वे है, चाहे वो कोई स्ट्रैटेजी है, उसको यहाँ से मैं ब्रेक करके पैसा निकाल लूँ। देखो धैर्य रखो, मार्केट में ऐसे तूफान आते रहते हैं, उफान आते रहते हैं, रखो, परेशान मत हो। मार्केट में ऐसे मूवमेंट होते रहते हैं और आने वाले टाइम में जितना ज़्यादा वो नीचे जाएगा ना, वो उतना ज़्यादा ही ऊपर जाएगा, इसीलिए थोड़ा सा धैर्य रखो। चलो अब मैं MUTUAL FUND की बात करता हूँ। MUTUAL FUND में अगर आप एसआईपी और लमसम करके चल रहे हैं तो थोड़ा सा आप संभल जाएं। आप पूरा पैसा ये ना कि एसआईपी तो कर रहे हैं लेकिन वैसे MUTUAL FUND का सिलेक्शन ना करें जिसमें गिरावट ज़्यादा है। इट मीन्स कि स्मॉल कैप वाले जो MUTUAL FUND हैं उससे अभी दूरी बना के रखें, जो मिड कैप वाले जो MUTUAL FUND है उससे थोड़ा दूरी बना के रखें। अभी जो सही टाइम है वो आप ब्लू चिप जो MUTUAL FUND है या कह सकते हो लार्ज कैप वाले जो MUTUAL FUND है उस पर फोकस करके आप इन्वेस्ट करें। लेकिन जब आप ऑलरेडी इन्वेस्ट कर रहे हो स्मॉल और मिड कैप में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एसआईपी के साथ चलते रहें। लेकिन अगर लमसम की बात आती है तो मैं पहले भी वीडियो में बताया हूँ कि कुछ परसेंट आप पैसा डालें, इन्वेस्ट करें, कुछ परसेंट आपको जब मार्केट गिरे तो पैसा डालें लमसम करके, लेकिन एक ही बार में पूरा पैसा ना इन्वेस्ट करें। MUTUAL FUND हो या स्टॉक हो, ये जो ये जो स्ट्रैटेजी है दोनों में फिट होता है। चलिए अब तो आप समझ गए कि आप परेशान नहीं होंगे, क्योंकि जो मैंने आपको आइडिया बताया अगर इस स्ट्रैटेजी के बेस पे होकर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपको मार्केट में अगर नुकसान होगा भी तो बहुत कम होगा। वहीं देखोगे दूसरे को दस परसेंट का नुकसान हुआ तो आपको सिर्फ चार से पाँच परसेंट का नुकसान होगा। तो इस तरह आप अपने आप को बचा सकते हो। देखो नुकसान को भी कम करना एक प्रॉफिट के बराबर है, तो आप अपने नुकसान को कितना कर, कम, जितना कम कर लोगे उतना आपको प्रॉफिट होगा। दोस्तों ये था बेस्ट स्ट्रैटेजी। मार्केट अगर जितना भी डाउन हो ये स्ट्रैटेजी को यूज करो, आपको नुकसान कम होगा और आने वाले टाइम में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में आ सकते हो। और हाँ, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।